माँ बाप ने नाम रखा अब्बास खान, लेकिन टेलीविजन इंडस्ट्री ने इन्हें बना दिया टीपू सुल्तान। जब भी the sword of Tipu Sultan का नाम आता है, एक ही शख्स नजरों के सामने आता है और वो हैं Sanjay Khan. Sanjay Khan साहब का जन्म 3 जनवरी सन 1941 में हुआ। इनके दो भाई फिरोज खान और अकबर खान ने भी फिल्मों में खूब नाम कमाया।
मुझे देख न कुड़िए मुड़ के, ओ मुझे देख न कुड़िए मुड़ के, के दिल बेकरार हो गया, के दिल बेकरार हो गया, मुझे देख न कुड़िए मुड़ के।
दरअसल इनकी शुरुआत हुई थी चेतन आनंद साहब की फिल्म हकीकत से, जो कि सन 1964 में आई थी। उसके बाद राजश्री प्रोडक्शंस ने इन्हें फिल्म दोस्ती के लिए साइन किया। फिल्म दोस्ती का संगीत भी खूब मकबूल हुआ, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल का नाम भी रोशन हुआ और अभिनेताओं में Sanjay Khan चमक कर सामने आए। एक तरफ इनका एक्टिंग का सफ़र बड़ा अच्छा चल रहा था और फिल्म एक फूल दो माली ने कमाल कर दिखाया था और साथ में आई थी फिल्म इंतकाम। इन दोनों फिल्मों के बाद Sanjay Khan ने कभी पलट के नहीं देखा। ये अपने बड़े भाई फिरोज खान साहब के साथ भी नजर आए फिल्म उपासना, मेला और नागिन में। धीरे धीरे ये बन गए एक प्रोड्यूसर और डायरेक्टर भी। इन्होंने 3 फिल्में बनाई, चांदी सोना, अब्दुल्ला और काला धंधा गोरे लोग। इनमें से अब्दुल्ला आज भी एक बड़ी बेहतरीन फिल्म मानी जाती है। इसमें इन्होंने डायरेक्ट किया था राज कपूर साहब को।
जी हाँ, यही तो आपसे कहने आया था मैं।
और 80 के दशक के मध्य में इन्होंने रुख किया टीवी सीरियल्स की तरफ। The sword of Tipu Sultan को कोई भूल नहीं सकता और उसके बाद the great Maratha और जय हनुमान भी लोगों के जहन में अब भी ताज़ा हैं। टीपू सुल्तान की शूटिंग के दौरान एक हादसा हुआ, आग लग गई थी, जिसकी वजह से ये पूरी तरह से घायल हो गए थे। बहुत सारी सर्जरीज हुई और फिर Sanjay Khan ठीक होकर शूटिंग के लिए तैयार हुए। Sanjay Khan साहब की शादी हुई जरीन कतराक से, जो कि 60 के दशक की एक ज़बरदस्त मॉडल थीं। फिल्म तेरे घर के सामने में ये देवानंद साहब की सेक्रेटरी का रोल प्ले करती नजर आई थीं। शादी के बाद एक्टिंग बंद की और पूरा ध्यान परिवार पे ही लगा दिया। 1966 में ये शादी हुई। इस शादी से इन्हें 3 बेटियां और एक बेटा हुआ। सबसे बड़ी बेटी फरहा, जिसकी शादी डीजे अकील से हुई, दूसरी सिमोन और सबसे छोटी सुजैन खान, जिसकी शादी सुपरस्टार ऋतिक रोशन से हुई और बाद में तलाक हो गया। 1980 में जन्म हुआ इनके बेटे जायद खान का। मशहूर एक्टर फरदीन खान इनके भतीजे हैं। ब्लैक एंड व्हाइट सिनेमा से लेकर कलर्ड सिनेमा तक और टीवी इंडस्ट्री के आगाज तक Sanjay Khan साहब ने सब कुछ देखा और अपना एक अलग मकाम बनाया।
महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्तानें जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.